Welcome to Expert Steno Academy. Expert Steno Academy में आप सभी का बहुत स्वागत है। आज इस क्लास में हम फ्रेजोग्राफी के बारे में आगे बात करेंगे। ये उसका पार्ट सेकंड है। ये मैंने कुछ लाइंस पहले से लिख के रखी हैं। मैं फ्रेजोग्राफी के बारे में सेपरेट वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि फ्रेजोग्राफी आपके बहुत काम आने वाली है। अगर आप सिंगल लाइन धीरे धीरे पढ़ना सीखेंगे तो ही आप पैराग्राफ पढ़ पाएंगे, इसलिए ध्यान से इस क्लास को देखिए। सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट लाइन के बारे में। इसमें भी मैं आपको प्रॉपर बताऊंगा फ्रेजेस कैसे बने, एक एक वर्ड के बारे में बात करेंगे। तो बात करते हैं फर्स्ट लाइन के बारे में। I shall be happy to see you if you come tomorrow morning. I shall be, ये ग्रामलोग है, आई अबव the line आता है। उसके बाद मैंने हैप्पी लिखा है, एच है, एच पे वोवल है, पी है, पी पे वोवल है, टू का ग्रामलोग है, सी थ्रू द लाइन इसलिए आ रहा है लाइन को काटता हुआ क्योंकि इस पे थर्ड प्लेस वाली मात्रा है। उसके बाद यू का ग्रामलोग है, if line को काटता हुआ आता है थ्रू द लाइन, साथ यू है, कम है। फर्स्ट जो स्ट्रोक होता है ना वही पोजीशन डिसाइड करता है, इसके बारे में आप पढ़ चुके हैं। फिर मैंने टुमारो लिखा है, टू है, एम है, एम पे मात्रा है, आर है और आर पे मात्रा है। उसके बाद मैंने मॉर्निंग लिखा है, एम है, एम पे मात्रा है, आर है, एन है और इंग है। क्रॉस का मतलब लाइन खत्म। अब हम बात करते हैं सेकंड लाइन के बारे में। Why are you angry with me today? Y का ग्राम लोग है, आर का ग्राम लोग है, यू का ग्राम लोग है, इसके बारे में आप जानते हैं। फिर मैंने एंग्री वर्ड बनाया है, एन है, एन पे वोवल है, गे है, आर है और आर पे वोवल है। विद का ग्राम लोग है, साथ मी लिखा है, मी का ग्राम लोग है और टुडे बनाया है। टी है, टू है, डी है, डी पे मात्रा है। उसके बाद हम बात करते हैं थर्ड लाइन के बारे में। I hope आपको पहली दो लाइनें क्लियर होगी होंगी। अब बात करते हैं थर्ड लाइन के बारे में। Heavy rush was on the road on Monday. Heavy लिखा है, एच है, एच पे वोवल है, वी है, वी पे वोवल है। फिर रश लिखा है, आर है, आर पे वोवल है, ईश है। वाज का ग्राम लोग है, ऑन दी, ऑन के साथ हल्का सा टिक लगा देते हैं तो वो दी को डिनोट करता है इस तरह, ये आप जानते हैं। फिर मैंने रोड लिखा है, आर है, आर पे वोवल है, डी है, ऑन का ग्राम लोग है और मंडे लिखा है, एम है, एम पे वोवल है, एन है, डी है, डी पे वोवल है। क्रॉस का मतलब लाइन खत्म। अब हम बात करते हैं फोर्थ लाइन के बारे में। You may come and play with my son on Sunday. You may come लिखा है, यू का ग्राम लोग है, साथ में है, कम का ग्राम लोग है, एंड का ग्राम लोग है, प्ले लिखा है, पी है, एल है, एल पे वोवल है, विद का ग्राम लोग है, माई लिखा है, एम है, एम पे आई है, सन लिखा है, एस है, एन है और वोवल है। ऑन अबव द लाइन ग्राम लोग है। उसके बाद संडे लिखा है, एस है, एन है, डी है, डी पे वोवल है। क्रॉस का मतलब लाइन खत्म। अब हम बात करते हैं फिफ्थ लाइन के बारे में। I have given a new camera to my nephew. I above the line आता है, साथ हैव है, आई हैव का ग्राम लोग है, गिवन लिखा है, गिवन का ग्राम लोग है, ए का ग्राम लोग है, इसके बारे में आप जानते हैं। फिर मैंने न्यू लिखा है, एन है, एन के साथ यू है। कैमरा के एम आर, के पे वोवल और आर पे वोवल। टू माई, टू है, ग्राम लोग आप जानते हैं, एम है, एम पे आई लगा है, साथ नेफ्यू, एन है, एफ है और यू है, क्रॉस का मतलब लाइन खत्म। अब हम बात करते हैं सिक्स्थ लाइन के बारे में। How can you attach the wire to the high chimney. How का ग्राम लोग है, कैन का ग्राम लोग है और यू का ग्राम लोग है, इसके बारे में आप जानते हैं। फिर मैंने अटैच लिखा है, टी है, टी के इधर और इधर वोवल है, साथ चे है, डी का ग्राम लोग है, वायर लिखा है, वे है, आर है, आई वाला साथ लगाया हुआ है, टू दी, टू है, टू के साथ हल्का सा टिक लगाते हैं इधर तो दी डिनोट करता है, हाई लिखा है, एच है, एच के साथ आई है और चिमनी है, चे है, एम है, वोवल है, एन है और वोवल है। अब हम बात करते हैं सेवंथ लाइन के बारे में, जो है you should verify each item on the bill. You है साथ शुड है, जो फर्स्ट स्ट्रोक होता है वो पोजीशन डिसाइड करते हैं, इसके बारे में आप जानते हैं। वेरीफाई लिखा है, वी है, वोवल है, आर है, एफ है, साथ आई है। ये ईच है, ईच के बारे में आप जानते हैं। आइटम, आई है, टी है, टी पे वोवल है, एम है। ऑन दी, ऑन के साथ हल्का सा टिक लगाते हैं, दी को डिनोट करते हैं। फिर है बिल। अब बिल पे दो कंसेप्ट फॉलो हो रहे हैं, एक तो इंटरवेनिंग वोवल वाला, बी पे नहीं लग रहा, एल पे लग रहा है, इसके बारे में आप जानते हैं। दूसरा ये थ्रू द लाइन इसलिए आ रहा है क्योंकि इस पे थर्ड वाली वोवल लग रही है, इस करके ये थ्रू द लाइन आ रहा है। अब हम बात करते हैं एट्थ लाइन यानी लास्ट लाइन के बारे में। A week ago I saw you but I was in hurry for the market. A का ग्राम लोग है, साथ वे और के लिखा है, वोवल है, अगो लिखा है, वोवल है, गे है, वोवल है, आई सा लिखा है, आई है, साथ सा लिखा है, यू का ग्राम लोग है, बट का ग्राम लोग है, ये आप जानते हैं। फिर है I was in hurry, आई का ग्राम लोग है, वाज का ग्राम लोग है, इन का ग्राम लोग है, ये आप जानते हैं। फिर मैंने हरी लिखा है, एच है, एच पे वोवल है, आर है, आर पे वोवल है।
फिर है फॉर दी मार्केट, फॉर है, फॉर के साथ हल्का सा टिक लगाते हैं वो दी को डिनोट करता है और मार्केट लिखा है। एम है, एम पे वोवल है, आर है, के है, टी है, के पे वोवल है। क्रॉस का मतलब लाइन खत्म। तो आज हमने फ्रेजोग्राफी के बारे में जाना। ये धीरे धीरे करके आपको मैं पैराग्राफ्स पे ले आऊँगा। इस क्लास को आप ध्यान से देखिए और आज की क्लास देखने से पहले लास्ट क्लासेस भी देख लीजिए ताकि आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाए। आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। Thank you so much.